मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल undefeatedfantasycricket में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस मैच रहने वाला है जिम्बाब्वे वुमेन और पाकिस्तान वुमेन के बीच में। ठीक ठाक मैचेज आपके लिए जा सकता है, बिल्कुल ट्राई करना है आपको। Small league plus grand league team दोनों खेलना है आपको, ठीक है। और दोनों टीम में यहाँ पर प्रोवाइड भी कराने वाला हूँ आपको। तो उससे पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि मैं इस वीडियो में क्या क्या कवर करने वाला हूँ, टीम न्यूज़ देने वाला हूँ, दोनों टीमों से कौन से प्लेयर खेलेंगे कौन से प्लेयर नहीं। जब अगर स्क्वाड अनाउंस रहेगा तो मैं आपको डिटेल से इन्फॉर्मेशन के साथ बता दूंगा। प्लेइंग इलेवन देने वाला हूँ, इलेवन प्लेयर का स्क्वाड भी तो बैटिंग ऑर्डर के साथ कि कौन से प्लेयर खेलेंगे कौन से प्लेयर नहीं। टीम कंपेरिजन देने वाला हूँ, दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग टीम कौन सी है, वीक टीम कौन सी है, वो डिस्कस करेंगे। Best performing bowler and batsman discuss करने वाले हैं और best captain vice captain discuss करेंगे और लास्ट में dream11 का टीम डिस्कस करने वाले हैं, जहां पर मैं आपको बताऊंगा तीन से चार प्लेयर ऐसे जिसको आप grand league, small league plus grand league दोनों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। और हमारी अपकमिंग वीडियो कौन कौन सी आ रही है और कौन कौन से लीग हम लोग फॉलो कर रहे हैं वो मैं पहले आपको बताता चलता हूँ। यहाँ से देखो, Plunket Shield, W B B L women's one day, Halliburton Johnston Shield, Hong Kong O D D, Sheffield Shield, Syed Mushtaq Ali, ये तो खत्म हो गया ना भाई, सैयद मुश्ताक अली नहीं, अबू धाबी टी टेन, ये सारे लीग हम लोग फॉलो कर रहे हैं। और भी बहुत सारे लीग हम लोग फॉलो कर रहे हैं। और तो मैं लिखूंगा तो बहुत लंबा चार्ट बन जाएगा और समय भी टाइम टेकिंग लगेगा, तो उस वजह से मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ। आप एक बार telegram पे जुड़ जाओ, कैसे जुड़ना है मैं आगे बताता हूँ। देखो यहाँ से कैसे जुड़ना है, फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं telegram पे ही देने वाला हूँ। तो कि बहुत बंदे होते हैं ना कि मैं इस वीडियो में जो अभी टीम दूंगा उससे कॉन्टेस्ट खेल के चले जाते हैं और पैसा हार जाते हैं। फाइनल टीम मैं आपको telegram पे ही दूंगा और फाइनल टीम जो मैं telegram पे दूंगा उसी से आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना। बिल्कुल भी आप जो भी मैं वीडियो में दे रहा हूँ टीम, वो टीम से बिल्कुल भी कॉन्टेस्ट मत खेलना, क्योंकि टॉस आने के बाद बहुत प्लेयर हो सकते हैं कि लाइनअप आने के बाद चेंज होगा, टॉस पे बहुत कुछ डिपेंड करेगा, तो मैं उस वजह से फिर चेंज करूंगा कुछ ना कुछ। तो telegram पे जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना। अभी जहाँ से वीडियो देख रहे हो नीचे ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, डायरेक्टली उस पर क्लिक करके जुड़ सकते हो हमारे telegram पे, या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने टॉप पे पिन कर रखा है, आप उससे भी जा करके जुड़ सकते हो। अब बात करते हैं ये मैच के बारे में। ICC WCW one day trophy ये क्वालिफायर रहने वाला है, किस ग्राउंड पे होने वाला है तो सनराइज स्पोर्ट्स क्लब पे। कब मैच है तो ये भी एक बजे आपको मैच होता हुआ नजर आएगा। साढ़े बारह बजे का आपको अलार्म सेट कर लेना है। pitch Report यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है, ओवरकास्ट क्लाउड रहने वाला है, बारिश की कोई संभावना है नहीं, और एवरेज इनिंग स्कोर यहाँ पर वन एट्टी सिक्स आपको देखने को मिलने वाली है। तो थोड़े से देख करके चलना, एक सौ छियासी अच्छे खासा स्कोर होता है हर मैच में, यहाँ पर एक सौ छियासी स्कोर लग जाता है गाइस। इंजरी अवेलेबिलिटी न्यूज़ मुझे कुछ अभी तक मिला नहीं है, जैसे ही मुझे कुछ अपडेट मिलेगा कि कौन से प्लेयर खेलेंगे कौन से प्लेयर नहीं, तो मैं telegram पे आपको बेझिझक इन्फॉर्म कर दूंगा। टीम स्ट्रेंथ के बारे में बात करेंगे तो जिम्बाब्वे वुमेन के चालीस परसेंट चांसेस विन करने के और पाकिस्तान वुमेन के साठ परसेंट हैं, ठीक है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, देखो जिम्बाब्वे वुमेन की टीम लास्ट पाँच मैच में चार भी हार कर आ रही है और पाकिस्तान वुमेन की टीम भी चार पाँच मैच से चार मैचेज हार के आ रही है। दोनों ने सिर्फ एक ही एक एक मैच विन कर रखा है, तो उस वजह से मैं बोलूँगा कि दोनों के फिफ्टी फिफ्टी चांसेज हैं विन करने के। बट मैं पाकिस्तान वुमेन को थोड़ा सा ज़्यादा फेवर करके कर रहा हूँ, इनकी टीम थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है कंपेयर टू जिम्बाब्वे वुमेन से, तो उस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि इनके चांसेस सिक्सटी परसेंट चांसेस हैं विन करने के। ये दोनों के आपस में अभी तक मैच एक, एक भी खेला नहीं गया है। जैसे ही मुझे कुछ अभी इस ये फर्स्ट मैच रहने वाला है तो इसके बारे में डिस्कस हम लोग नहीं करेंगे। अब हम लोग बात करेंगे प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, ठीक है गाइज।
तो चलो पहले हम लोग जिम्बाब्वे वुमेन के पहले प्लेइंग इलेवन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो ये प्लेइंग इलेवन रहने वाला है इनका, इलेवन प्लेयर का स्क्वाड। कैप्टन इस टीम से रहने वाले हैं मुसंडा और विकेट कीपर से मुपाचिकवा आपको देखने को मिलने वाली है। देखो ये ये अभी के लिए मुझे लग रहा है प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है, यही आपको प्लेयर खेलते हुए नजर आएंगे। अब इनके प्लेयर के जो स्टैट्स हैं ना उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो लास्ट का इनका छः सात मैचेस का परफॉर्मेंस रहा है उस बेसिस पे हम लोग ट्राई करके चलेंगे। तो उससे पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपने वीडियो अच्छा लग रहा है आपको और आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया ना यार, लाइक कर दो। लाइक से क्या होता है कि मुझे मोटिवेट मिलता है ताकि मैं आप लोग के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो वगैरह सारा कुछ डिटेल से आपको प्रोवाइड कराता हूँ। चलो मॉडेस्टर, पहले हम लोग जिम्बाब्वे वुमेन की टीम के प्लेयर के बारे में डिस्कस करेंगे और फिर लास्ट में हम लोग पाकिस्तान वुमेन की टीम से डिस्कस करेंगे। देखो इस टीम से मुपाचिकवा रहने वाले हैं, मॉडेस्टर मुपाचिकवा। मैं बोलूँगा आप ग्रैंड लीग में रोटेट करना। रिसेंट परफॉर्मेंस देख लो, लास्ट वाले जो इनके छः सात आठ मैचेज रहे हैं ना उसमें कुछ भी परफॉर्मेंस इनका नहीं रहा है सिवाय सिर्फ एक चौंतीस और बाईस रन के। तो मैं बोलूँगा ग्रैंड लीग में रोटेट करना। सारने मेयर्स के बारे में बात करेंगे तो इनको भी ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना, कुछ खास इनका पिक मुझे लगा नहीं है। बत्तीस रन उनचालीस रन का भले ही इन्होंने पारी खेल रखा है बट कुछ खास मुझे स्टैट्स लगा नहीं है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। नदी राय आपको खेलते हुए नजर नहीं आएंगी। मुसांडा खेलेंगे तो अभी मैं बोलूँगा सिर्फ एक सौ तीन रन का पारी है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। चतुर्वा खेलेंगे नहीं, नकोमो खेलेंगी तो इसके बारे में देख लो आप यहाँ से छियासठ रन एक विकेट, सत्तर रन एक विकेट, चौबीस रन लास्ट वाले मैचेज में इन्होंने खेला था, बाईस रन दो विकेट, बारह रन एक विकेट, पच्चीस रन दो विकेट। बिल्कुल इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल मिस मत करना अपने small league plus grand league दोनों टीम में आपको ट्राई करना है। ग्रेंजर नहीं खेलते हुए शायद नजर आएंगी। लॉरी फेरी के बारे में बात करेंगे तो इनका कुछ खास मुझे स्टैट्स लगा नहीं है। एक विकेट लास्ट वाले मैचेज में भले ही इनको मिला था बट मैं बोलूँगा कि ग्रैंड लीग पिक है आपके लिए और ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना। इस तरह मबूफाना आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है। एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, हर मैच में आपको विकेट निकाल कर देंगे ही देगी, बिल्कुल मिस मत करना अपने स्मॉल लीग की टीम में और सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। नोमेरो सिमांडा आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है स्मॉल लीग के लिए, क्यों देखो एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और बंदे आपको ठीक ठाक ओवर करती हुई नजर आएगी। बट मैं बोलूँगा कि एवरेज भी समझ सकते हो, अगर ट्राई करना चाहते हो। मैं ज़्यादा आपको प्रेस नहीं करूँगा कि इनको ट्राई करना ही करना है, आ, चाहते हो ट्राई करना तो कर सकते हो बट मैं बोलूँगा कि अभी के लिए ट्राई मत ही करना, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। फ्रांसिसा सिपारे इनको भी ग्रैंड लीग में रोटेट करना, कुछ खास इनका स्टैट्स मुझे लगा नहीं है। टसुमा के बारे में बात करेंगे यहाँ से तो देखो दो रन जीरो विकेट, चार रन एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है बट ग्रैंड लीग में रोटेट करना आ, मैं हाईली रिकमेंड नहीं करूँगा। भले इनको तीन लास्ट वाले मैचेज में तीन विकेट मिल गया था बट उस बेसिस पे मैं इनको ट्राई नहीं करने वाला हूँ। गुआनजोरा अगर खेलेंगे भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करना। उसके बाद बात करेंगे प्रेसियस मरांजे, इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल मिस मत करना आप इनको अपने टीम में। चालीस रन एक विकेट, अठारह रन दो विकेट, तीन रन दो विकेट, चौदह रन एक विकेट, तीन रन जीरो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, बिल्कुल भी मिस मत करना इनको अपने स्मॉल लीग की टीम में, वरना आप हार जाओगे, ठीक है। बाकी आप समझदार खुद हो। और बाकी यहाँ से कोई भी इंपॉर्टेंट पिक है नहीं, सारे ग्रैंड लीग के लिए पिक हैं।
खेलेंगे भी इनमें से कोई भी, धुरुरु का चांस थोड़ा सा ज़्यादा है, बट अगर खेलेंगे भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करके चलना है। चलो अब हम लोग पाकिस्तान वुमेन के टीम के प्लेयर के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो तो पहले पाकिस्तान वुमेन का जो प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन रहने वाला है विथ बैटिंग ऑर्डर मैंने लिख रखा है, तो ये आपको खेलते हुए साथ नजर आएंगे। सिडरा नवाज कैप्टन इस टीम के और विकेट कीपर सेक्शन से मुनीबा अली आपको रहने वाली हैं। बेंच पे ये सात प्लेयर रहने वाली हैं, बट चेंज हो सकता है। मुनीबा अली विकेट कीपर सेक्शन से मिलेगी और इनके अलावा कोई और चॉइसेस हैं भी नहीं जिनको आप विकेट कीपर सेक्शन से ट्राई कर सकते हो। तो आपके लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के लिए बेस्ट पिक रहने वाली हैं, बिल्कुल ट्राई करना। सिद्रा अमीन खेलते हुए इनका कम चांस है, कैनात इम्तियाज़ भी नहीं खेलेंगी। फ़ातिमा सना के बारे में बात करते हैं, इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल मिस मत करना। लास्ट वाले मैच में दो विकेट निकाल भी रखा था, उससे पहले भी दो विकेट निकाला था, फिर जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, पाँच विकेट, चार विकेट, दो विकेट। आपको बताने की जरूरत नहीं है, स्मॉल लीग में सबसे बेस्ट चॉइस रहना, बल्कि कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको ट्राई करके चल सकते हो। नसरा संधू आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल मिस मत करना। दो रन एक विकेट, जीरो रन एक विकेट, ग्यारह रन एक wicket, zero wicket, zero zero zero. कुछ खास इनका स्टैट्स है नहीं, बट एवरेज है, बट आप जरूर ट्राई करके चलना है। दस ओवर का कंप्लीट बॉलिंग डालती हुई नज़र बंदी आने वाली है। अनाम अमीन आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक, बल्कि स्मॉल लीग में सी और वी सी भी इनको ट्राई करके चल सकते हो। एक विकेट, दो विकेट, एक दो विकेट, पाँच विकेट, दो विकेट, मतलब हर मैच में ये बंदी निकाल के आपको विकेट देगी ही देगी। आलिया रियाज खेलेंगे भी तो देखो लास्ट के जो तीन मैच में इनका परफॉर्मेंस है ना उसमें बहुत तगड़ा वाला है, चौवालीस रन, उनचास रन, ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रही है बंदी। बट मैं बोलूँगा कि ज़्यादा मैं नहीं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आपके अपने स्मॉल लीग की टीम में ट्राई करो, ग्रैंड लीग में ही करना। सिडरा नवाज अगर खेलेंगे भी तो अब ग्रैंड लीग में रोटेट करना। सादिया इकबाल आपको खेलते हुए नजर नहीं आएंगी। इराम जावेद खेलेंगी तो ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना है, कुछ खास इनका स्टैट्स मुझे लगा नहीं है। अब यहाँ से देखो जवेरिया खान इंपॉर्टेंट पिक है, खेलेंगी तो आपको स्मॉल लीग में भी ट्राई करना है, प्लस ग्रैंड लीग में भी ट्राई करना है। ओमेमा सोहेल आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है, इनको तो मिस मत ही करना, तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। चौंतीस रन, इकसठ रन जीरो विकेट, बासठ रन जीरो विकेट, पंद्रह रन जीरो विकेट, सत्ताईस रन दो विकेट, सात रन एक विकेट। बिल्कुल मिस मत करना अपने स्मॉल लीग की टीम में। निदा दर इस टीम के तो कैप्टन रहने वाली हैं और हमारी टीम के भी कैप्टन रहने वाली हैं, तो इनको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। लास्ट वाले मैच में उन्होंने दो विकेट निकाल लिया था, एक विकेट एक विकेट उससे पहले और एक विकेट एक विकेट, मतलब हर मैच में बंदे निकाल के देगी आपको बॉलिंग से विकेट, प्लस आपको बैटिंग भी अच्छी खासी करती हुई नजर आएगी। कैप्टन की डिफ़ॉल्ट चॉइस ये रहने वाली है आपके इस मैच में। आयशा नसीम खेलते हुए नजर नहीं आने वाली हैं। डियाना बैग के बारे में बात करेंगे तो ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट एवरेज परफॉर्मेंस मुझे लगा है। आयशा जफर खेलते हुए शायद नजर नहीं आने वाली हैं आपके लिए। बाकी यहाँ से कोई भी खेलने वाला है नहीं, अगर खेलेगा भी तो मैं ग्रैंड लीग में आपको बता दूंगा प्लेयर के विद स्टैट्स आपको telegram पे। जैसा कि मैंने बोला है कि स्टार्टिंग में कि फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको telegram पे ही देने वाला हूँ, तो वहाँ पर बिल्कुल भी जुड़ना मत भूलिएगा गाइज। फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं telegram पे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर इस कमेंट सेक्शन में मैंने डाल रखा है इस वीडियो के, वहाँ जैसे चाहो वैसे जुड़ सकते हो। और आपको हमारी हार्डवर्क थोड़ी सी पसंद आ रही है तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना गाइस। सबसे इंपॉर्टेंट एक यूट्यूबर के लिए वही होता है, एक लाइक से आपका तो कुछ नहीं जाएगा बट मेरा बहुत कुछ हो जाएगा, इसलिए बोल रहा हूँ कि एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल कर देना। और आपके बिना मैं कुछ नहीं हूँ, अगर आप हो तो मैं हूँ, अगर आप नहीं तो मैं जीरो हूँ, ठीक है। तो बस ऐसे ही सपोर्ट दिखाते रहो। So please keep supporting our Telegram channel, our YouTube channel, सब जगह जाकर सपोर्ट कर दो यार। तो चलो अभी कहीं जाना नहीं है अभी आपको, अभी हम लोग चलेंगे dream11 team के ऊपर और वहाँ पे डिस्कस करेंगे किस प्लेयर को लेना है और किसे ड्रॉप करना है। तो गाइस देखो, यहाँ से स्मॉल लीग की टीम हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। विकेट कीपिंग से मुनीबा अली सबसे इंपॉर्टेंट पिक है। स्मॉल लीग में तो आपको ट्राई करना ही करना है, इनके अलावा किसी और के बारे में सोचना भी नहीं है। मुपा चिकवा है, अगर ट्राई करना चाहते हो तो ग्रैंड लीग के लिए आपको सबसे बेस्ट पिक रहने वाली है। सीधा निवाज खेलेंगे तो ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना, दुरूडू के कम चांस है खेलने के। चलो ठीक है, तो यहाँ से अगर स्मॉल लीग की बात करेंगे तो मुनीबा अली आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस रहने वाली है। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं तो यहाँ से मुसुंडा को आप ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो और ट्राई करना भी पड़ेगा आपको। छियानवे परसेंट सिलेक्शन है और इनका स्टैट्स भी मुझे अच्छा लगा है other compare to other player से। और जवेरिया खान और एस मेयर्स, ये दोनों को आपको ट्राई करके चलना है, दोनों का ठीक ठाक मुझे परफॉर्मेंस लगा है गाइस। ठीक है, तो बैटिंग सेक्शन से ये तीन प्लेयर रहने वाले हैं। बाकी नीचे से अगर कोई भी खेलता है ना, गुआनजरा भी खेलेंगे तो ग्रैंड लीग में रोटेट करना है, Iram Javed grand league pick, Nadiraya grand league pick, बाकी कोई खेलेगा है नहीं। अब आते हैं हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन पे। यहाँ से मैं फर्स्ट ले रहा हूँ निदा डर को, फिर नकोमो को, फिर ओ सोहेल को, फिर फतीमा सना को। देखो मैं यहाँ से आलिया रियाज को भी लेना चाहता हूँ क्योंकि लास्ट वाले मैच में उन्होंने उनचास रन और चौवालीस रन का पारी खेल रखा है, तो उस बेसिस में मैं चाह रहा हूँ कि इनको पिक कर लूँ। बट पी मराजे को भी मैं लेना चाहता हूँ, तो मैं नकोमो के प्लेस पे पी मराजे को ले लेता हूँ अभी के लिए, क्योंकि मुझे ये बेस्ट पिक रहने लगने लगे हैं। और किसी अदर फैंटेसी ऐप पे अगर आप जहाँ से छः सात ऑलराउंडर रख सकते हो तो यहाँ से सबको रख लेना, निदा डर को भी रख लेना, आलिया रियाज को भी रख लेना, नकोमो को भी रख लेना, सारे पिक को रख सकते हो। और वो मैं फ़ैन इलेवन पे खेलूँगा और वहाँ पर मेरी इन्वेस्टमेंट हाई रहने वाली है गाइज, तो वहाँ पर बिल्कुल खेलना। यहाँ से फिर बॉलिंग सेक्शन पे बात करेंगे तो अनाम अमीन, नसरा संधू और टसूमा आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है। बिल्कुल ये तीनों प्लेयर में से किसी को भी मिस मत करना, ठीक ठाक पिक रहने वाली हैं। और यहाँ से मैं चाहूँगा तो टसूमा के प्लेस में मऊफाना के साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा क्योंकि ये बेस्ट चॉइसेस मेरे लिए रहने वाली हैं। अब बात करेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस के लिए। तो देखो कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइसेस के लिए बात करेंगे तो यहाँ से सीधा आपके लिए कैप्टन निदा डर रहने वाली हैं और वाइस कैप्टन तो मैं अनाम अमीन को ही ट्राई करने वाला हूँ। तो गाइज़ देखो ये इस टीम से आपको बिल्कुल भी कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं करना है। जो मैं टीम दूंगा ना फाइनल टीम, वो मैं आपको कहाँ दूंगा, telegram channel पे। अगर वहाँ नहीं जुड़े हो तो अभी जा कर के जुड़ो, क्योंकि फाइनल टीम के लिए मैं वहीं पे दूंगा। देखो बहुत सारे बंदे होते हैं इस टीम से जो वीडियो में मैंने टीम दिया उससे पैसा लगा देते हैं और खेल जाते हैं और बोलते हैं कि हार गया मैं। देखो इस टीम से खेलना ही नहीं है, टॉस आने के बाद मैं बिल्कुल कुछ ना कुछ ज़रूर चेंज करूँगा। तो ये बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको हमारे telegram channel पर नहीं मिलेगा टॉस अपडेट के बाद, तो वहाँ पर जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए ट्रिक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद।